कॉंग्रेस कारकरताओं को संभोधित करती हुए सोनिया गांदी ने कहा कि महात्मा गांदी ने पूरी दुनिया को अइंसा का रास्ता अपनाने की प्रिणा दी आज भारत जहां पहुंचा है वो गांदी के रास्ते पर चल करी पहुंचा है सोनिया ने कहा कि गांदी का नाम लेना आसान है लेकिन उनके रास्ते पर चलना मुश्किल है कॉंग्रेस अद्यक्ष ने कहा कि महात्मा गांदी के राष्टे से हट कर अपने दिशा में ले जाने वाले पहले भी कम नहीं थे पिछले कुस वर्षों में साम दाम दंड बेट का खुला कारोबार करतिक के वे अपने आपको बहुत ताकतवर समझते हैं इन सबी के बावजुद भारत नहीं बढ़का क्योंकि हमारे मुलक में गांदी के विशारों की अधर शिला है उन्होंने कहा कि आजकल कुछ लोगों ने गांदी के विशारों को उल्टा करने की कोशिश की है कुछ लोग चाहते हैं कि गांदी नहीं RSS देश का प्रतीक बन जाए लेकिन ऐसा नहीं हो सकता गांदी जुन नहीं बलकि RSS भारत का प्रतीक बन जाए मैं ऐसे कहने वालों को साफ शब्दों में बताना चाहती हूँ कि हमारे देश की मिली जुली संस्कृती, मिली जुली सब्यता और मिले जुले समाज ने गांदी जी की सर्व समादेशी व्यावस्ता के अलावा कभी कुछ सोच नहीं सकती गांधी और शास्ती जैंती के मौके पर आज इन दोनों ही महापुर्शों की समाधियों पर विशेश आयुजन हुए वहीं राश्टपती रामनाथ कोविंद्र प्रधानमंती नरेन मोदी ओपराश्टपती वेंकई नाइडू के अलावा कई बड़े नेताओंने दोनों ही सम समाधी पर पहुंचे और शद्दान जली अर्पित की इसके बाद वे कुछ दिर यहां आयुजद भजन कारिकरम में शामिल हुए प्रधानमंत्री के अलावा पूर प्रधानमंत्री मनमोन सिंग और कॉंग्रेस नेता सोनिया गांदी ने भी बापू को शद्दान जली अर् इस दौरान वहां दिल्ली के मुख मंत्री अर्विंद केजरीवाल के अलावा अनिलोग मौजूद थे लाद भादु शाष्टी के बेटे और उनके परिवार ने भी पूर प्रधानमंत्री महत्मा गांदी को शद्दान जली अर्पित की राष्ट्पती महत्मा गांदी के 150 चासवे जन्म दिवस के अफसर पर मुख मंत्री कमलनाथ पद्यात्रा में शामिल हुए उन्हें कॉंग्रेस की परंपरागट टोपी पहन रखी थी पद्यात्रा जवार बवन से प्रारंब होकर रोशनपूरा से मिंटो हॉल इस्टित गांदी प्रतिमा तक आयुजित की ग उन्होंने कहा कि गांदी जी के सिद्धान्तों पच्चल कर यह समाज को एक सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ा सकते हैं पद्यात्रा में मुखमती कमलनात के साथ जनसंपर्क मंतरी पीसी शर्मा के अलावा कुछ मंतरी विदायक और कौंगर इसकार करता शामिल हुए इस अफसर पर लोगों को कमलनात ने कहा कि बापू के सिद्धान्त और दर्शन देश की सबसे बड़े पूजिये हैं और गांधी दर्शन ही देश की बड़ी से बड़ी चुनोती का सामना करने के लिए परियाप्त है हनी ट्रैप मामले में जाच कर रही साइटी को 9 दिन में 3 बार बदला गया विवादों के चलते S.T.S. और Counter Intelligence Chief संजीफ शमी को S.I.T. से हटा दिया है अब S.I.T. की कमान लोक अब्यूजन महान देशक राजजन कुमार को सौपी गई है उनके साथ A.D.G. साइबर, मिलिंग, कनसकर और A.S.P. इंदौर, रुची वर्दन मिशा को टीम में शामिल किया गया है टीम की कमान समालने वाले राजजन कुमार को यह अधिकार दिये गए हैं कि वे अगर आवशक होगा तो अन अधिकारियों की मदद ले सकेंगे D.G.P. को S.I.T. को आवशक सहयोग देने का आदेश दिया गया है हनी ट्रैप मामले की जांच के लिए पुलिस महानेदिशक वेजे कुमार सिंग ने 23 सितंबर को पहली S.I.T. का गठन किया था जिसमें I.G.C.I.D.C. निवास वर्मा को कमान सौपी गई थी इसमें कमान्डेंट 25 वी बटालियन मनोज कुमार सिंग को भी रखा गया था अगले दिन 24 सितंबर को जब तक वर्मा अपनी टीम के साथ इंदोर मेफरक्रेंट की जांच के लिए रवाना हो रहे थे तो उन्हें रूख दिया गया और संजीफ शमी को इसकी कमान सौपी गई और अब शमी की जगह राजिन कुमार को जिम्मेदारी दी गई है SIT जिनके नेतरत में गठित की है वो 1985 के IPS अधिकारी है और DZ लेवल के अधिकारी है इसलिए उन्हें ये जिम्मेदारी दी गई है और उनके नेतरत में SIT गठित की गई है और जिस पाइंट आप उससे जो की गई है गठित वो सारे पहलों को कवर करते वे जाच की जाएगी SIT गठन के दिन से ही मुकमंतरी कमलनात की नाराजगी इस मामले में साफ दिखाई दी रही थी बताया जाता है कि 24 सितंबर दोपर में चले घठना करम के बाद पुलिस महानिदेशक ने CID के ADG राजीव टंडन, ADG ATS वा काउंटर एंटेलियेंस संजीव शमी को बुलाया और SIT के चीफ में परिवतन करने पर चर्चा की शाम को ही शमी के SIT प्रमुप बनने के आदेश हो गए मगर उनकी जाच करने की कारप्रणाली को लेकर नौकरशा असंट जावुआ के घमासान को लेकर भोपाल में भी नेताओं की बयानबाजी अपने चरम पर है जावुआ में सीधा मुकाबला कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच है दोनों ही पार्टिया अपनी अपनी जीत के परती आश्वास थें और इनके अपने अपने जीत के गणित भी है कॉंग्रेस ने जहां अपने पुराने मोहरे कांतिलाज भुरिया को मैदान में उता रहा है वहीं बीजेपी ने जवा भानु भुरिया पर भरोसा जताया है दो भुरियाओं ने जावुआ की रण को रोचक बना दिया है पहले कॉंग्रेस का गणित पीसी शर्मा से समझ लें बीजेपी का दावा है कि जावुआ चुनाओ में बीजेपी ही जीत दर्च कराएगी पूर्वंत्री नरुत्रमिशा का डावा है कि जनता ने कॉंगरेस को 9 महीने देख लिया है इसलिए बीजेपी का उम्मीदवार ही जीतेगा नरुत्रमिशा को सुनेंगे तो लगेगा बीजेपी ही जीतने वाली है नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गफ के जाबुआ वाले बयान पर अब सिया सत्तेश हो गई है नदीनियायस अध्यक्ष कंपीटर बाबा ने गोपाल भार्गफ पर निशाना साधिते हुए कहा कि ये देश सबका है कोई किसी भी पार्टी का हो सब हिंदुस्तानी है सभी को समिधान में आधिकार प्राप्त है यहां सभी जाती और वर्ग के लोग रहते हैं गोपाल भार्गफ का यह बयान उनके राजनैतिक सामाजिक और नैतिक पतन को बताता है कम्पीटर बाबा ने कहा कि अगर जनता भाजपा को वोट नहीं करती तो क्या वो देश द्रोही मानी जाएगी बाबा ने कहा कि गोपाल भार्गव बताए उनके पूर्वच किस पार्टी को वोट करते थे जिस देश की समयधान की मूल प्रस्तावना में लिखा हो हम भारत के लोग जहां अलग-अलग धर्म जाती समुदाय के लोग निवास करते हों वहां नेता प्रतिपक्ष द्वारा दिया गया बयान उनके राजनेतिक, सामाजिक और नेतिक पतन को दरसाता है भारत में रहने वाला हर वेक्ती, चाहे हुआ किसी भी बाती का या दल का हो, वह केवल हिंदुस्तानी हैं और यहां उसका समयधानिक अधिकार भी है नेता प्रतिपक्ष द्वारा दिया गया बयान देश की जनता के समयधानिक अधिकारों का हननन भी प्रतित होता है गौरतलव है कि भारगव जाबुआ विधान सभा सीट पर होने वाले उप चुनाव के लिए प्रचार करने पहुचे थे और चुनाव आयोग में शिकायत भी की जिसके बाद गोपाल भारगव पर मामला दर्च किया गया अतीवरश्टी के करान प्रदेश में किसान परिशान है कमला सरकार ने सर्वे के लिए अधिकारियों को निर्देश दिये हैं यहां किसानों की गले में सिलेट लगाकर बरबाद फसल का सर्वे कर किसानों के फोटो लिए जा रहे हैं आप तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं कि सर्वे के नाम पर किस तरह कमला सरकार में अधिकारी किसानों के साथ अपरादियों जैसा वहवार कर रहे हैं आपती जाहिर की थी उसके बाद भी अधिकारियों का ये ड्रामा जारी रहा दुनिया चांग पे पहुंच रही है लेकिन आज भी बेटियां होना लोगों को खलता है एक के बाद एक पांच बेटियां होने पर एक परिवार ने अपनी बहु के साथ जम कर मार पीट की और पा पहम से भरे अधिकारी ने उससे आविदन लेना तक उच्चित नहीं समझा मद्परदिश सरकार महिलाओं के लिए बात ये बड़ी-बड़ी करती है लेकिन उसके अधिकारी महिलाओं की शिकायत तक सुनना मुनासिब नहीं समझते पिडित महिला अपनी बच्चीयों के ल अधिकारी पर कोई असर नहीं पड़ा से बाहर निकाल दिया और आज जब उस सिकायत करने हैं साब के यहां पर आई है जन सुनवाई में आई है चुकि कलेक्टर साब महुदा नहीं मिले हैं तो एस्टीन साब का इतना बुरा बिरवाव रहा है उस महला बचारी पीछे पीछे भाग रही है और वो रखने के नहीं चलता है जिस तरह से आज एच्टीम ने कहा है उनकी मानों तक किस तरह से एच्टीम की मर गई है वहाद सब के सामने दिख रहा है पीडित महला फौरी तोर पर अपने और पांच बच्चीयों के लिए परशासन से कुछ रहा चाहती थी लेकिन परशासन के लापरवा पांच बेटियां पैदा हो गई लेकिन लड़का नहीं हुआ जिस वजह से उसे पांच मासूम बेटियों से घर से यह कह कर निकाल दिया कि उससे बेटा पैदा नहीं हो रहा है इस वजह से उसके पती की दूतरी शादी करना है महला अपनी पीडा लेकर जन सुनवाई में पहुँची थी जहां उसे मदद तो नहीं मिली एक अधिकारी ने उसका तमाशा जरूर बना दिया प्रशासन से ठक हार के परिशान महिला ने पुलिस अधिकारीयों को अपनी पीडा सुनाई तब एडिशनल एसपी ने पीडित महिला की फरया सुनी और उसे नियाय दिलान गौलियर में बहोडापुर थाना छेत्र के रामदास घाठी में 85 साल की बुजर्ग महिला जुगोबाई की गला घोट कर हत्या करती गई हत्या के बाद जब पैर से चांदी के कड़े बदमाश नहीं उतार पाए तो उनमें से एक बदमाश अपने घर से बका लेकर आया और ब्रद्धा के दोनों पैर काट कर कड़े निकाल ले गए पुलिस ने काफी गहराई से इस ब्लाइंट मदर की तफ्तीश की और हत्या के मास्टर माइंड भूरा ओर्फ काले खां को धर्दबोचा इस हत्या कान में कड़े लूटने में उसके साथ ही जमाल खान भी शामिल थ बाद दोनों ने एक एक कड़ा बाट लिया था इसके बाद दोनों ने जौरा जाकर सर्राफा पवन की दुकान पर सौधा किया कड़े की कीमत 13600 रूपे बताई गई बताय जा रहा है कि भूरा पहले भी चोरी की बड़ी वार्दातों को अंजाम दे चुका है पुलिस ने अरोपी से देशी कट्टा और जिंदा कार्दूस बरामत किये हैं और उससे पूश्थाज की जा रही है बाइक सवार तीनों लोग रिष्टेदार थे विधार के केसरपुरा से पीपली मला जा रहे थे इसी दोरान दोपर में उनकी बाइक धरावार फाटे पर सामने से आरे ट्रक सी बढ़ गई इस जवर्दस बढ़ंक में तीनों दस फूर दूर जा गिरे सिर में चोट लगने से तीनों की मौके पर ही मौत हो गई मौके पर कुटवाली पुलिस ने तीनों के शव को जिला अस्पताल भिजवाया कुटवाली थाना पर वारिश वो शत्री ने पताया कि तीनों लोगों की मौत गटना इस्तरपरी हो गई थी ट्रक को जब्त कर लिया गया है नियमों को ताक पे रखकर पिछले दिनों यूपी के पूर मंतरी बाश्शा सिंग के बेटे के तलक समारों में ताबर तोड हर्श फाइरिंग की गई जिसका वीडियो अब वाइरर हो रहा है हर्श फाइरिंग के दोरान एक गोली दोलन के भाई और भाश्पाई जवा मूर्चा के महामंतरी बरजेन सिंग और बॉबी के पेट में जा लगी थी जिसके बाद बॉबी का एक निजी एस्पताल में इलाज चल रहा है आईए हम आपको दिखाते हैं ताबार तोड़ हुई हर्श फाइरिंग का वीडियो गौर तलब है कि तिलक समारों में पूर मंतरी के पड़ा जिरी स्थित फॉर्म हाउस पर सब चल रहा था नेताओं विदायकों पुलिस की मौजूदगी में हर्श फाइरिंग ने छतरपुर में पुलिस और कानून व्यवस्ता की पोल खोल के रख दी है वीडियो में कॉंगर्स के बड़ा मलेरा विदायक परदोन सिंग भी मौजूद थे हाई प्रफाइल मामला होने की वज़ा से पुलिस ने भी इस मामले में कारवाई करने में लापरवाई बढ़ती कलेक्टर के पौवर बहुत होते हैं लेकिन काकेर कलेक्टर ने तो हद ही पार कर दी कारिकरम इस थल से पी डबलीटी के एक इंजीनर को उठवा कर पांच घंटे थाने में बैठा के रखा अब ये मामला तूल पकड रहा है और कलेक्टर की बत्तमीजी के खिलाफ अधिकारियों और करमचारियों की यूनियन ने सामने आकर कलेक्टर के विवहार और कारिकरम प्रवावित ना हो इसलिए विवाक याने अधिकारी कार स्थल पर अपनी जिमेदारी सम्हाले हुए थे PWD के कारे पालन अभियंता डी राम को कारे करम स्थल से कलेक्टर के निर्देश पर टियाई हाथ पकड़ कर ले गया और घंटो पूलिस स्टेशन में बिठाय रखा बताया जा रहा है कि कार्याले के नए पर्दे नहीं पदलने के बाद विवाद में PWD के इंजीनियर के खिलाफ या कारेवाही की गई जिसकी जानकरिया भी इनके द्वारा हमको मिली है और ये चाहते हैं कि जो उनके साथ दुरवैवार हुआ इनके दिकारी के साथ तो उस पर उस पर कारावई होने चाहिए इनका तहना है तो मैंने इस बात को माननी विधायक मौदयक आउगत करवा दिया आप देख रहे है दखल नियुट संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ता जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से कूटनीती तक दख आप क्या हम आप देख रहे हैं दखल न्यूज